अब देखो यूट्यूब खोलो और टाइप करो who to pull for in और फिर अपनी gacha गेम का नाम डाल दो, जैसे कि Genshin Impact, Wuthering Waves etcetera, और गिनना शुरू करो कि कितनी वीडियोस पॉपअप होती हैं। और दिक्कत यह है कि इन वीडियोस को टाइम आफ्टर टाइम अपडेट करना ही पड़ता है। कभी कोई नया कैरेक्टर रिलीज होता है जो कि बिल्कुल किसी नए मैकेनिक के साथ आता है, तो उसे अकोमोडेट करने के लिए फिर से गाइड बनानी पड़ती है, so on and so forth. लेकिन आज मैं आपको ऐसा वीडियो दूंगा जिसके बाद आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी किसी दूसरे वीडियो को देखने की हर महीने कि किसे पुल करना चाहिए किसे नहीं। ये आइडिया मुझे मेरे एक सब्सक्राइबर इंपोस्टर गेमिंग ने दिया था, तो सोचा चलो इस पे काम करना शुरू करते हैं। तो ये मान के चलो कि इस वीडियो में मैं किसी एक पर्टिकुलर कैरेक्टर के बारे में नहीं बताऊंगा कि उस पर्टिकुलर कैरेक्टर को पुल करना चाहिए या नहीं, बट मैं ओवरऑल gacha games के कैरेक्टर डिजाइन की बात करूंगा कि ये Characters किस तरह से डिजाइन होते हैं और इन्हें पुल करने के लिए आपको किन किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए। So let's go. सो अगर आप उन प्लेयर्स में से हो जो कैरेक्टर का डिजाइन देख के, उनकी पर्सनैलिटी देख के पुल करते हो, तो चलो भाई या बहन ठीक है, तुम्हारा वीडियो खत्म यहीं पे, लाइक सब्सक्राइब करके जाना। बट अगर इनमें से नहीं हो और बहुत ही ज्यादा दिमाग लगा के अपनी गेम खेलते हो तो आगे देखते जाओ। सबसे पहले बात करते हैं gacha games के फॉर्मेट की। gacha games यूजुअली एक RPG स्टाइल गेम्स होती हैं जिनमें characters over a period of time release होते हैं। अब तुम सोच रहे होगे कि ये मैं तुम्हें क्यों बता रहा हूँ, ये तो तुम्हें ऑलरेडी पता है। <laughs> तो इसका जवाब है कि वीडियो थोड़ा सा ना लंबा करना था मुझे। <laughs> But jokes aside, RPG games के कैरेक्टर यूजुअली बाकी गेम के कैरेक्टर से थोड़े डिफरेंट होते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर मैं गेंशिन के किसी एक कैरेक्टर या किसी एफपीएस गेम्स जैसे कि वैलोरेंट के किसी कैरेक्टर को कंपेयर करूं तो ऑन फर्स्ट लुक तुम्हें दोनों कैरेक्टर एक जैसे लग सकते हैं। दोनों के पास एक स्किल है, एक अल्टीमेट है और अपने अपने रोल्स हैं। लेकिन एक फंडामेंटल डिफरेंस जो दोनों में है वो ये कि वैलोरेंट का कैरेक्टर अपने खुद के बेसिस पे अपने अटैक को बूस्ट नहीं कर सकता। मतलब दो वैलोरेंट के Characters अगर वैंडल लेके शूट कर रहे हैं तो दोनों का डैमेज बराबर ही होगा और जो मैटर करता है वो है प्लेयर की स्किल। बल्कि RPG gacha games जैसे कि गेंशिन या wuthering waves में अगर सेम कैरेक्टर दो अलग अलग प्लेयर्स के पास हैं तो हो सकता है वो दोनों का कैरेक्टर बहुत ज्यादा डिफरेंट हो। और ये डिफरेंस आता है कि आप उन Characters को बिल्ड कैसे कर रहे हो, टीम कॉम्प आपने क्या रखी है, और यहाँ मैटर करता है कि आपके Characters की सिनर्जी दूसरे Characters या फिर वर्ल्ड एनिमीज के साथ कैसी है। अब ये सिनर्जी क्या होती है, इजी भाषा में बोले तो जैसे गेंशिन में रिएक्शंस होते हैं, wuthering waves में भी एलिमेंट्स का अपना इंटरेक्शन है और honkai star rail में वीकनेस सिस्टम है। तो अगर गेंशिन की भाषा में समझाऊं तो अगर आप एक हाइपर ब्लूम टीम बना रहे हो और आपने टीम में एक हाइड्रो एक डेंड्रो कैरेक्टर रखा है, लेकिन टीम में कोई इलेक्ट्रो कैरेक्टर नहीं है, तो हाइपर ब्लूम रिएक्शन ट्रिगर कैसे होगा? क्योंकि उसे ट्रिगर करने के लिए एक इलेक्ट्रो कैरेक्टर चाहिए होगा, राइट? तो चलो मिलकर समझते हैं कि अलग अलग गेम्स में अलग अलग इंटरेक्शन होने के बावजूद भी कैरेक्टर बेसिकली कैसे डिजाइन होते हैं। सबसे पहले एक कैरेक्टर डिजाइन बनाया जाता है, फिर उसे एक क्लास में रखा जाता है, जैसे कि काजुहा एक सपोर्ट यूनिट है और न्यूविलेट एक डीपीएस। उसके बाद ये डिसाइड किया जाता है कि ये पर्टिकुलर कैरेक्टर किस स्टैट पे स्केल होता है। अब ये स्टैट क्या होता है? वेल, डेफिनेशन देने से बेटर है मैं आपको एग्जांपल दूं। हर कैरेक्टर की अपनी एक बेस वैल्यू होती है, जैसे कि उसका बेस अटैक, उनका बेस डिफेंस, उनका बेस एचपी, और बाकी के स्टैट्स गेम के हिसाब से अलग अलग हो सकते हैं। जैसे कि गेंशिन में एलिमेंटल मास्टरी एक स्टैट है और honkai star rail में ब्रेक इफेक्ट एक दूसरा। और Characters इन स्टैट पे भी अपनी यूटिलिटी को स्केल कर सकते हैं। यूटिलिटी बोले तो कैरेक्टर जो काम बेस्ट करता है। फॉर एग्जाम्पल न्यूविलेट और डीलुक दोनों डीपीएस हैं, लेकिन न्यूविलेट का डैमेज स्केल होता है एचपी पे और डीलुक का स्केल होता है अटैक पे। तो बेसिकली आप समझ गए कि कैरेक्टर गेम में बनते कैसे हैं। गुड नाउ मेन क्वेश्चन आता है कि ठीक है Arkhon भाई, ये सब तुम समझ गए, बट अब ये बताओ कि पुल कौन सा कैरेक्टर करें। सो इसका जवाब आपको मिलेगा टीम कॉम्पोजिशन में। यूजुअली एक टीम में तीन से चार कैरेक्टर हो सकते हैं। गेंशिन और एचएसआर में चार होते हैं, wuthering waves में तीन, लेकिन इन सब टीम्स की एक बेसिक कॉम्पोजिशन ऑलमोस्ट सेम होती है। वो क्या? एक डीपीएस, एक सपोर्ट और एक हीलर। फोर्थ स्लॉट आप अपनी जरूरत के हिसाब से फिल कर सकते हो। और जनरली इन गेम्स में आपका काम कभी भी एक टीम से नहीं चलेगा, क्योंकि इन गेम्स में कुछ एंड गेम कंटेंट ऐसा जरूर होगा जिसमें एक से ज्यादा टीम की जरूरत पड़ सकती है। फॉर एग्जाम्पल गेंशिन में स्पाइरल अबिस और honkai star rail में मेमोरी ऑफ केओस करने के लिए आपको दो टीम्स चाहिए ही चाहिए। तो कैसे डिसाइड करें कि टीम कौन सी बनानी है? देखो, कोई भी टीम दो Characters के अराउंड बनाई जा सकती है और दोनों ही वैलिड तरीके हैं टीम बनाने के। फर्स्ट टीम आप बना सकते हो एक डीपीएस के अराउंड और दूसरा तरीका है टीम बनाने का सपोर्ट के अराउंड। यूजुअली अगर आप सपोर्ट के अराउंड टीम बनाते हो तो आपको ज्यादा ऑप्शंस मिलेंगे अपना डीपीएस चूज करने के लिए, एज अपोज टू कि अगर आप डीपीएस के अराउंड टीम बनाओ। लेकिन हमेशा कोशिश करो कि जो भी डीपीएस या सपोर्ट कैरेक्टर लेटेस्ट चल रहा है गेम में आप उसे पुल करो अगर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि gacha games में कॉन्सेप्ट होता है जिसे कहते हैं पावर क्रीपिंग। और पावर क्रीपिंग का सिंपल सा मतलब यह है कि एक डीपीएस जो आज बहुत पॉपुलर है वो आने वाले टाइम में अंडर पावर होने वाला है, क्योंकि गेम को रेलेवेंट रखने और प्लेयर्स को एंगेज करने के लिए gacha games stronger and stronger characters release करती रहती हैं। तो गेंशिन के इनिशियल डेज में आपको महीनों आर्टिफैक्ट फार्म करके फिर एक जानवर की बलि देने के बाद आपका character one million damage hit करता है। वहीं आज के Characters तो हाफ अ मिलियन डैमेज गलती से मार देते हैं। तो समझ गए, अगर कोई एवरग्रीन सपोर्ट या डीपीएस गेम में नहीं पता तो pull whoever is latest and then make a team around them. As always example से समझते हैं। जैसे कि सपोज आप Genshin Impact में नए नए आए हो और पैच चल रहा है 4.1 और नया डीपीएस गेम में आया है जिसका नाम है न्यूविलेट। न्यूविलेट का प्ले स्टाइल आपको बहुत अच्छा लगा और आपने बिना प्रोज एंड कॉन्स देखे न्यूविलेट पुल कर लिया और अब आपको बनानी है उसके अराउंड टीम। मैं न्यूविलेट को न्यूवी बोलूंगा क्योंकि समझ रहे हो बचपन का याराना है अपना। एनीवेज, तो आप न्यूवी की किट पढ़ते हो तो आपको पता चलता है कि ये तो एक हाइड्रो कैटलिस्ट डीपीएस है जिसका डैमेज एचपी पे स्केल होता है और डैमेज का मेन सोर्स चार्ज अटैक है। तो सबसे पहले तो आप ये देखोगे कि हाइड्रो एलिमेंट कितने तरीके से डैमेज देता है। तो hydro as its own element भी डैमेज देता है। टीम में एक इलेक्ट्रो कैरेक्टर हो तो हाइड्रो और इलेक्ट्रो मिलकर इलेक्ट्रो चार्ज रिएक्शन भी बनाते हैं तो वो भी डैमेज का सोर्स है। हाइड्रो और डेंड्रो मिलकर ब्लूम रिएक्शन बनाते हैं, उससे भी डैमेज आता है। और हाइड्रो और डेंड्रो और इलेक्ट्रो मिलकर हाइपर ब्लूम रिएक्शन बनाते हैं जो कि डैमेज का एक अमेजिंग सोर्स है। उसी तरह से hydro plus pyro vape reaction करता है। तो सबसे पहले आप डिसाइड करते हो कि आपको किस रिएक्शन के अराउंड टीम बनानी है। तो आप थोड़ी सी रिसर्च करते हो, आपको पता चलता है कि न्यूवी का बेस हाइड्रो डैमेज बिल्ड जिसमें बस न्यूवी सोलो हाइड्रो डैमेज कर रहा है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो आप डिसाइड करते हो कि आप वो टीम कॉम्प बनाओगे। अब शुरू होती है तलाश बाकी के Characters के लिए। तो जैसा कि आपने न्यूविलेट की किट में पढ़ा कि न्यूवी अपनी स्किल यूज करके अपना खुद का एचपी लूज और गेन करता है, तो आप रिसर्च करते हो और देखते हो कि फुरीना एक ऐसा सपोर्ट डैमेज डीलर है जो अपना खुद का डैमेज इंक्रीज करती है अगर उसकी पार्टी में कोई दूसरा कैरेक्टर अपना एचपी गेन या लूज कर रहा है। परफेक्ट, तो Furina makes sense to pull.
फिर आप देखते हो कि काजुआ एक ऐसा कैरेक्टर है जो जब जब कोई भी एलिमेंट स्वर्ल करता है उस एलिमेंट का डैमेज इंक्रीज कर देता है। तो आप सोचते हो कि अगर आप हाइड्रो को स्वर्ल करके फिर न्यूवी से डैमेज करके डील करोगे तो न्यूवी का डैमेज बढ़ जाएगा। तो लो, आपकी चार मेंबर्स की टीम में से तीन तो डिसाइड हो गए कि एक आप न्यूवी पुल कर चुके हो, दूसरा आप फुरीना निकाल लोगे और थर्ड आप काजुआ पुल करोगे। अब बचा एक हीलर, क्योंकि अगर न्यूवी इतना एचपी लूज और गेन करेगा तो हो सकता है कि उसे मरने के चांसेस थोड़े बढ़ जाएं। और एक चीज आप नोटिस करते हो कि जब भी न्यूवी अपना चार्ज अटैक करता है तो वो इंटरप्ट बहुत आराम से हो जाता है। तो ना ही आपको एक हीलर चाहिए बल्कि आपको एक शील्डर भी चाहिए जो कि न्यूवी को इंटरप्ट होने से रोक सके। लेकिन स्लॉट आपके पास एक ही है, तो क्या करें? आपके पास दो ऑप्शंस हैं। या तो आप न्यूवी का फर्स्ट कॉन्स्टलेशन निकाल सकते हो जो कि आपको इंटरप्शन रेजिस्टेंस देता है, पर वो निकालने का मतलब है कि आप अपनी पुलिंग करेंसी जैसे कि प्रीमो जेम्स को वेस्ट कर रहे हो, क्योंकि आपको अभी तीन Characters और भी पुल कर रहे हैं। तो अब फोर्थ स्लॉट में किसे डालें, एक शील्डर को या एक हीलर को? नाउ इट डिपेंड्स कि आपके पास एग्जिस्टिंग Characters कौन से हैं। अगर आपके पास ऑलरेडी कोई शील्डर है जैसे कि जोंगली, तो आप उसे टीम में यूज कर सकते हो, और अगर आपके पास डायोना है जो कि शील्डर और हीलर दोनों है तो आप उसे भी यूज कर सकते हो। तो ये हो गया एक तरीका डीपीएस के अराउंड टीम बिल्ड करने का। आई होप अब आप समझ गए हो। अब देखते हैं दूसरा तरीका जो कि है एक सपोर्ट के अराउंड टीम बिल्ड करने का। अब आप कह सकते हो कि हीलर भी आपको हील करके सपोर्ट करते हैं, बट यहां मैं हीलर्स की बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूं ऐसे सपोर्ट्स की जो अपनी टीम के डीपीएस का डैमेज बूस्ट करते हैं। फिर से एक एग्जांपल से समझते हैं। गेम का एक बड़ा फेमस सपोर्ट है जिसका नाम है बेनेट, और बेनेट बना ही सिर्फ एक काम के लिए है, अपने डीपीएस का अटैक बूस्ट करने के लिए। तो अगर आपको बेनेट के अराउंड एक टीम बिल्ड करनी है तो सबसे पहले आपको चाहिए एक डीपीएस। तो याद है ना मैंने क्या कहा था, देखो कि अभी लेटेस्ट डीपीएस कौन सा है जो अटैक पे स्केल करता है, क्योंकि बेनेट सिर्फ अटैक स्केलिंग डीपीएस का ही डैमेज बढ़ाता है और किसी डीपीएस का नहीं बढ़ाता। तो आप बेनेट को न्यूविलेट के साथ यूज नहीं कर सकते क्योंकि न्यूविलेट का डैमेज एचपी पे स्केल होता है और बेनेट सिर्फ अटैक को बूस्ट करता है। सो लेटेस्ट पैच के अकॉर्डिंग अभी जितने भी डीपीएस हैं उनमें बेस्ट अटैक स्केलिंग डीपीएस है आर्लेकिनो और नाविया। अब आपको आर्लेकिनो का डिजाइन बहुत पसंद आता है और आप डिसाइड करते हो उसे पुल करने का। तो आपके पास अब एक डीपीएस हो गई आर्लेकिनो और उसे बफ करने के लिए बेनेट। अब आपको पता है कि आर्लेकिनो एक पायरो कैरेक्टर है जो पायरो डैमेज डील करती है, और क्योंकि पायरो एक एलिमेंट है तो उसका डैमेज बूस्ट करने के लिए काजुआ भी काफी अच्छा है। अब बेनेट हील भी करता है, बट आपको पता लगता है कि आर्लेकिनो को कोई दूसरा हीलर हील ही नहीं कर सकता। हीलिंग खुद उसकी किट में ही है, बट कहीं ऐसा ना हो कि हील होने से पहले ही कोई एनिमी उसे वन शॉट कर दे। तो आप सोचते हो कि एक शील्डर हो टीम में तो स्वाद ही आ जाएगा बाय गॉड। तो आप थर्ड स्लॉट अपनी टीम में एक शील्डर के लिए बुक कर देते हो। अब डीपीएस हो गया, डीपीएस का डैमेज बूस्ट करने वाला सपोर्ट हो गया, और शील्ड करने के लिए शील्डर हो गया, और पायरो डैमेज बूस्ट करने के लिए काजुआ भी हो गया। या फिर अगर आप वेब टीम बनाना चाहते हैं तो आप टीम में शिंचो या इलान को रख सकते हैं। तो अब तो आपको समझ आ ही गया होगा कि gacha games में कैरेक्टर किस तरह से डिसाइड होते हैं और उन्हें पुल करते टाइम किस किस चीज का ध्यान रखते हुए अपनी टीम बनानी चाहिए। टू बी ऑनेस्ट, यही तरीका फॉलो करते हुए आप किसी भी gacha गेम जिसमें कॉम्बैट एलिमेंट्स हैं उसमें कौन सा कैरेक्टर पुल करना है ये आप बहुत आराम से डिसाइड कर सकते हो। अब बिल्कुल भी जरूरत नहीं है कंफ्यूज होने की। gacha games का फॉर्मेट, गेम प्ले वगैरह डिफरेंट हो सकते हैं, बट इन कंपनीज के फंडामेंटल्स बिल्कुल वही सेम है। और अब गेंशिन खुद इतना फेमस हो चुका है कि बाकी की गेम कंपनीज कुछ ज्यादा अलग करना ही नहीं चाहती, जो कि ठीक ही है, don't fix what's not broken. लेकिन बहुत सी चीजें ऐसी भी हैं जो गेंशिन में नहीं है लेकिन दूसरी गेम्स आपको दे रही हैं, जैसे कि एक स्टोरी स्किप बटन। और ये बटन आपको गेंशिन में शायद कभी ना मिले, और वो क्यों जानना है तो यहाँ क्लिक करके ये वीडियो देखो। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नमोवा।